Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको एक विशेष बात के लिए आगाह करने के पर्पज़ से बनाया गया है। हम सबको पता है कि NEET 21 की न्यू एग्ज़ाम डेट का अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुआ है और जो फर्स्ट अगस्त को एग्ज़ाम होना अभी संभव नहीं है, क्योंकि अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। अब विशेष बात यह है कि जो एग्ज़ाम डेट अनाउंस होगी वो शॉर्ट टाइम के लिए ही होगी, यानी कि एग्ज़ाम डेट अनाउंस होने के बाद प्रिपरेशन के लिए समय नहीं मिलेगा। ऐसा ही हमें 2020 में देखने को मिला था। अभी ये कंफर्म सा ही है कि एग्ज़ाम सितंबर में ही होगी। तो अभी आपके पास दो महीने का समय शेष बचा है, तो आप प्लानिंग के साथ अभी प्रिपरेशन करें ताकि एग्ज़ाम डेट कभी भी अनाउंस हो आपको इसमें कोई नुकसान न हो, कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। यह एक कठिन परिस्थिति है, यह भी इस समय एक परीक्षा ही है। आपको अभी धैर्य के साथ काम लेना है। आपकी किसी भी कंडीशन में स्टडी इफेक्ट ना हो, ऐसा आपको ध्यान में रखना है। आपको एक योद्धा की तरह प्लानिंग करनी है कि एग्ज़ाम डेट कभी भी अनाउंस हो, आपको एग्ज़ाम के लिए हमेशा तैयार रहना है। हमने 2020 में भी देखा था कि सिलेक्शन उन्हीं स्टूडेंट का हुआ है जिन्होंने लॉकडाउन का फ़ायदा उठाया है, तो आपको भी इसी बढ़े हुए समय का फ़ायदा उठाना है। उन स्टूडेंट को नुकसान होगा जो ये सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम डेट अनाउंस होने के बाद स्टडी करेंगे और उसके बाद उनको समय ही नहीं मिलेगा, तो आप ऐसी गलती न करें, अपने स्टडी कंटिन्यू रखें। वीडियो के अंत में आपका ज़्यादा समय न लेते हुए ये आगाह करना चाहूँगा कि आप अपने स्टडी कंटिन्यू रखें। पर डे कम से कम 12 से 14 आवर्स की स्टडी अवश्य करें। एग्ज़ाम डेट कभी भी अनाउंस हो सकती है और ये शॉर्ट टाइम में अनाउंस होने वाली है। इसके तुरंत बाद एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, तो आपको बिल्कुल रेडी रहना है, प्लानिंग के साथ में स्टडी करनी है, समय का दुरुपयोग कभी नहीं करना है। इस समय में ये समय आपके लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। इस समय का अगर आपने सदुपयोग कर लिया तो आपको इस बार मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए कोई भी नहीं रोक सकता है। आपको इस बात का बिल्कुल ही ध्यान रखना है, समय की नज़ाकत को समझना है।
और समय के अनुसार स्टडी करनी है, किसी प्रकार की टेंशन नहीं लेनी है। हम सब जानते हैं कि इस समय एग्ज़ाम डेट की टेंशन हो रही है, एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं, उनकी टेंशन हो रही है, लेकिन जो स्टूडेंट इन सब टेंशनों को दरकरार रखकर अपने स्टडी 12 से 14 आवर्स डेली करता है, ये सोचता है कि चाहे एग्ज़ाम कभी भी हो मेरे को हमेशा तैयार रहना है, उस स्टूडेंट का सिलेक्शन अवश्य होगा। आप अपने आप को जान लें, देख लें, आप भी उन स्टूडेंट में आते हैं क्या? अगर ऐसा आपके साथ है तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि आपका मेडिकल कॉलेज में इस साल सिलेक्शन होना संभव है, कोई नहीं रोक सकता है, आपका अवश्य ही सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों, आप भी इस समय का फ़ायदा उठाएं। नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।